नमस्कार, delicious tadka में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर से बहुत ही टेस्टी रेसिपी, क्योंकि विंटर के सीज़न में मटर बहुत ही बढ़िया आती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। ये हमने 100 ग्राम के करीब मटर ली है, ये फ्रेश मटर है, एक कटोरी मटर ली है। इससे हम रेसिपी बनाएंगे। सबसे पहले हम एक मिक्सी का जार ले लेंगे। मैंने छोटा वाला जार लिया है। मटर को इसमें डालकर हम इसे दरदरा पीस लेंगे। हम इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। ये हमने पीस लिया, इसी ढंग से पीसना है दरदरा। अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। ये हमने बाउल में निकाल लिया है। इसके लिए हमने ले लिया है बेसन। ये 200 ग्राम करीब बेसन है, इसको इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम थोड़े-थोड़े मसाले ऐड करेंगे। वन फोर्थ टीस्पून डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, टू पिंच डालेंगे हींग, वन फोर्थ टीस्पून डालेंगे हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून डालेंगे धनिया पाउडर, टू पिंच ही मैं डाल रही हूँ अजवाइन। नमक आप स्वाद अनुसार डालें, मैं वन फोर्थ टीस्पून डाल रही हूँ। अब इसमें डाल देंगे दो चम्मच दही, एक छोटी चम्मच के करीब डाल रही हूँ ऑयल, कुकिंग ऑयल। इसे अच्छे से मिक्स कर दें। अब मैं इसे हाथों से गूंद लूँगी। इसमें हमने बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इसमें हमने मटर डाली है पिसी हुई और दही भी डाला है। ये आराम से गूंद जाएगा इस ढंग से। देखिए ये गूंद गया है। अब हाथों को हम अच्छे से ऑयल लगाएंगे हाथों पर। और एक छोटी सी लोई तोड़ेंगे नींबू के आकार की। ऐसे इसे गोल गोल कर कर हल्का सा प्रेस करेंगे। ऐसे ही हम दूसरा बनाएंगे। इसी ढंग से हमने बनाकर तैयार करना है। अगर ये चिपचिपा लगे थोड़ा सा ऑयल लगा लें। अच्छे से गोल कर कर इसको हल्के से प्रेस कर कर ऐसे ही बनाकर तैयार करेंगे।
ये हमने सारे बना के तैयार कर ली हैं। चलिए इसे बनाते हैं। एक कढ़ाई में हमने दो गिलास पानी उबाल लिया है। अब गैस को स्लो कर लेंगे और इसमें धीरे धीरे कर कर इसको डाल देंगे। अब गैस को मीडियम कर लेंगे और इसको ढक देंगे। पाँच से सात मिनट तक इसको हमने मीडियम गैस पर ढककर पकाना है। सात मिनट हो गए हैं, इसको हम देख लेते हैं। गैस को स्लो कर लेंगे। हाँ, ये फूल कर ऊपर आ गई हैं। गैस को बंद कर देंगे। अब एक छन्नी की सहायता से इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये हमने निकाल लिया। अब इसकी हम ग्रेवी की तैयारी करेंगे। एक कढ़ाई ले लेंगे। गैस ऑन कर कर थोड़ा सा उसमें डालेंगे कुकिंग ऑयल, उसे गरम कर लेंगे। ये गरम हो गया। इसमें सबसे पहले हम डाल देंगे हाफ टी स्पून सरसों, काली वाली सरसों है ये। वन फोर टी स्पून डालेंगे जीरा। छः कलियां लहसुन की हैं, इसको भी हमने बारीक काट लिया था, इसको भी डाल देते हैं इसमें और थोड़ा सा चला देंगे। दो प्याज को भी हमने लंबा लंबा काट लिया था, इसको भी डाल देंगे। दो सूखी लाल मिर्ची को हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, इसको भी डाल देते हैं। और प्याज को हमने तेज गैस पर लाइट ब्राउन होने तक भुनना है। प्याज हमारी हो गई है। अब इसमें मसाले डालेंगे। वन टीस्पून डालेंगे धनिया पाउडर, गैस को स्लो कर लें। वन टीस्पून डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, ये देगी मिर्ची है। हाफ टी स्पून डालेंगे हल्दी। हाफ टी स्पून डालेंगे इसमें गरम मसाला। नमक आप स्वाद अनुसार डालें, मैं हाफ टी स्पून डाल रही हूँ। मिक्स कर दें। दो टमाटरों को भी हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया था, इसको भी इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये मिक्स हो गए हैं। अब गैस को स्लो कर देंगे और ढक कर टमाटरों को पका लेंगे। टमाटर हमारे पक गए हैं, देख लेते हैं। हाँ, टमाटर पक गए हैं, ऑयल अलग हो गया है।
अब हम इसमें डाल देंगे दो चम्मच दही और तेज गैस पर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये मिक्स हो गया। अब इसमें हम वही वाला पानी डाल रहे हैं जिसमें हमने इनको उबाला था। इसके पूरे इसमें फ्लेवर आ जाएंगे। इस पानी को हमने फेंकना नहीं है। तेज गैस पर इसको ढककर एक उबाला आने देंगे। ये उबाला आ गया है। अब इसमें हम ये भी डाल देते हैं, मिक्स कर देंगे और गैस को स्लो कर कर इसे ढककर हमने पाँच से सात मिनट तक पकाना है कम गैस पर। सात मिनट हो गए हैं, इसको हम देख लेते हैं। थोड़ा सा चला देंगे। अब गैस को बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे हरा धनिया। ये हमारी मटर और besan ki sabzi बिल्कुल तैयार है। इसे आप गरम-गरम सर्व करें, ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट्स करके बताएं आपको कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए, आप इसे लाइक कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए और साथ में लगे बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।